इस लेक्चर में हम Snow leopard के बारे में पढ़ेंगे। ये रिसेंटली न्यूज़ में थे, क्यों? क्योंकि इन पे एक स्टडी की गई थी हिमाचल प्रदेश में। आप ये देख सकते हो इमेज में, ये Snow leopard दिखाई दे रहे हैं आपको। अब इनके बारे में डिटेल से पढ़ते हैं। हिमाचल प्रदेश में एक स्टडी की गई थी ये हाई एल्टीट्यूड हिल्स पे। क्या देखा गया था? 73 Snow leopard पाए गए यहाँ पे। इनका साइंटिफिक नेम क्या है Snow leopard का? पंथेरा अंसिया। ये साइंटिफिक नेम याद भी ना रहे तो कोई ज़रूरी भी नहीं है, कभी पूछा नहीं गया आज तक भी। तो ये इनकी स्टडी की गई यहाँ पे। तो इनका हैबिटेट के बारे में पढ़ते हैं, मतलब इनके घर निवास कहाँ कहाँ पे ये रहते हैं। ये जी Snow leopard क्या है, हायर हिमालयाज में रहते हैं और ट्रांस हिमालयाज में, ट्रांस हिमालयाज लैंडस्केप में। फाइव स्टेट्स में मिलते हैं जी इंडिया के, जम्मू कश्मीर में, हिमाचल प्रदेश में, उत्तराखंड में, सिक्किम में और अरुणाचल प्रदेश में। ये याद रखना है, ये जहाँ पे स्नो वगैरह, जहाँ पे विंटर ज़्यादा रहती है, ठंड ज़्यादा पड़ती है, उन एरियाज़ में मिलते हैं, बस ये याद रखना है। स्टेटमेंट में आ जाए साउथ इंडिया में मिलते हैं, इनकरेक्ट हो जाएगा क्योंकि वहाँ पे गर्मी पड़ती है, ठंड नहीं पड़ती है। तो ये नॉर्थ इंडिया में मिलते हैं। और अब ये ट्रांस हिमालय और हिमालय में मिलते हैं। ट्रांस हिमालय क्या है? ट्रांस हिमालय का मतलब है जी, आपको पता होगा, जैसे ये काराकोरम रेंज है, यहाँ पे काराकोरम रेंज है, और ये लद्दाख रेंज है, लद्दाख रेंज, यहाँ पे कैलाश रेंज है, कैलाश रेंज, इन तीनों को मिला के बोलते हैं ट्रांस हिमालयाज। इसके बाद में आती है जी ग्रेटर हिमालयाज, फिर लेसर हिमालयाज, लेसर हिमालयाज को बोलते हैं क्या, मिडल हिमालयाज, और फिर शिवालिक हिमालयाज। ये हिमालय के तीन पार्ट है, ये आपने पढ़ा होगा। ये जो लद्दाख रेंज है, इसके जो साउथ रीजन में, साउथ में कौन सी है, जास्कर रेंज है जो ग्रेटर हिमालय का पार्ट है, फिर पीर पंजाल रेंज है। तो ये आपको लोकेशन देखनी चाहिए मैप पे। मैप पे मैंने बता दी ये जम्मू कश्मीर का पार्ट है जी, हाँ ये मान लो जम्मू कश्मीर का पार्ट है, यहाँ पे जम्मू कश्मीर में ये सारा। तो काराकोरम रेंज, लद्दाख रेंज, कैलाश रेंज, ये ट्रांस हिमालय का पार्ट बनाती है। अब क्वेश्चन ये उठता है क्या सिर्फ इंडिया में ही मिलता है क्या Snow leopard? नहीं जी, ये याद रखना है, चाइना में भी मिलता है, नेपाल में भी मिलता है, भूटान में भी मिलता है, रसिया में भी मिलता है, मंगोलिया में भी मिलता है। तो सिर्फ ये याद रखना है कि सिर्फ इंडिया में नहीं मिलता है। हिमाचल प्रदेश में जी ये लाहौल स्पीति और किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में पाया जाता है। और इसके जो पोटेंशियल हैबिटेट है ये डिस्ट्रिक्ट भी है जी, शिमला, कुल्लू, चंबा, कांगड़ा रीजन में मिलता है। इसके जो मोस्ट ऑफ these areas ये रिमोट एरियाज हैं जी, दूर दराज के इलाके हैं, मतलब पहाड़ी इलाकों में मिलता है। और ड्यूरिंग विंटर सीजन ये एक्सेसिबल, लिमिटेड एक्सेसिबल होता है, इनमें बहुत ज़्यादा बर्फ़ पड़ती है जी इन एरियाज में। अब सजेशन क्या जा दिए जाते हैं स्टडी में, जो सजेशन दिए जाते हैं, जो अध्ययन किया है इस पे Snow leopard पे हिमाचल प्रदेश में, क्या सलाह दी, क्या सजेशन दिए जी इसमें। इसमें कहा जी जो लोकल कम्युनिटीज़ हैं वो इनके कंजर्व करने के लिए बहुत ही स्ट्रॉन्गेस्ट अलाइज हैं, मतलब उनके साथ मिलकर इनको बहुत अच्छे से कंजर्व किया जा सकता है, बचाया जा सकता है। अब Snow leopard का कंजर्वेशन इंडिया में क्या है जी, इंडिया में, इंडिया ने देखो जी, एक तो जी इनके हैबिटेट को प्रोटेक्ट करने के लिए, कंजर्व करने के लिए स्नो प्रोजेक्ट Snow leopard चलाया गया है, इंडिया में चलाया गया है। और इंडिया जी एक 2013 में एक प्रोजेक्ट चलाया था ग्लोबल, मतलब world wide global snow leopard ecosystem protection programme. इस प्रोग्राम में Snow leopard को बचाने के लिए ही ये प्रोग्राम चलाया गया था वर्ल्ड वाइड। तो इंडिया भी इसका पार्ट है 2013 से।
और इसके कंजर्वेशन के लिए इंडिया ने जी आइडेंटिफाई किए तीन large landscape, three large landscape मतलब एक एरिया डिफाइन किए गए, आइडेंटिफाई किए गए कि इन एरियाज़ को जहाँ पे Snow leopard रहते हैं उनको प्रोटेक्ट किया जाएगा ज़्यादा से ज़्यादा। वो कौन से एरिया हैं? एक तो जी हेमिस स्पीति अक्रॉस लद्दाख एंड हिमाचल प्रदेश। लद्दाख और हिमाचल प्रदेश को मिला के कुछ रीजन को हेमिस और स्पीति रीजन है जी। नंदा देवी, गंगोत्री उत्तराखंड एंड कंचनजंगा, ये एक रीजन हो गया जी नंदा देवी उत्तराखंड में, गंगोत्री, नंदा देवी से लेके गंगोत्री तक उत्तराखंड में। तीसरा रीजन है जी कंचनजंगा से लेकर कंचनजंगा सिक्किम में जी और तवांग डिस्ट्रिक्ट है अरुणाचल प्रदेश में। तो कंचनजंगा से लेकर तवांग तक सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश में, ये तीसरा रीजन। तो तीन रीजन इसके आइडेंटिफाई किए गए हैं। अब इंडिया ने जो प्रोजेक्ट Snow leopard चलाया था ये 2009 में लॉन्च किया था, ताकि इनका इंक्लूसिव और पार्टिसिपेटरी अप्रोच इसे अडॉप्ट किया जाए, ताकि इनका कंजर्व किया जाए Snow leopard का, इनके हैबिटेट का, जहाँ पे निवास करते हैं जंगलों में, पहाड़ों पे, उनका प्रोटेक्ट किया जाए, उनका प्रोटेक्शन किया जाए। एक चीज़ याद रखनी है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, Snow leopard को 22 क्रिटिकली एंडेंजर स्पीसीज हैं जो उसमें रखा गया है। ये इंडिया का एक रिकवरी प्रोग्राम है जी, मिनिस्ट्री ऑफ Environment का, forest and climate change, ministry of environment forest and climate change का एक प्रोग्राम है जी, Species recovery program. इसमें इंडिया की जो 22 क्रिटिकली एंडेंजर स्पीसीज हैं उनको रखा गया है। अभी भी ये न्यूज़ में था, क्यों? काराकल की वजह से। हमने काराकल को पढ़ा था जी, एक स्पेशल लेक्चर लिया था जी काराकल पे, चार से पाँच मिनट का। अगर नहीं देखा तो देखो, Current with GS पे क्लिक करो, जहाँ पे लिखा है वहाँ पे जाओ प्लेलिस्ट में, Environment एंड ज्योग्राफी की प्लेलिस्ट में जाओ जी, वहाँ पे Environment की लिस्ट में वहाँ पे मिलेगा काराकल। ये जी वाइल्ड कैट, जंगली बिल्ली बोलते हैं। अभी इंडिया ने क्रिटिकली एंडेंजर कैटेगरी में रखा है इंडिया में, लेकिन वर्ल्ड वाइड ये इन, इन, ये क्रिटिकली एंडेंजर कैटेगरी में नहीं है। उसके लिए आप लेक्चर देखिए, उसमें पता चलेगा फुल। तो अभी ये काराकल को रखा था क्रिटिकली एंडेंजर की कैटेगरी में, इसलिए न्यूज़ में था। और Snow leopard भी क्रिटिकली एंडेंजर कैटेगरी में आता है और 22 जो स्पीसीज रखे गए हैं रिकवरी प्रोग्राम में। और ये रिकवरी प्रोग्राम है ना जी, जो इसकी कैटेगरी में होते हैं Species recovery program, जो न्यूज़ में रहते हैं हर साल, उनमें से ही क्वेश्चन दो से तीन क्वेश्चन हर साल पूछे जाते हैं। यकीन नहीं आता तो लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर उठा के देखो यूपीएससी के, किसी भी पीसीएस के, यूपीएससी में तो खासकर इन्हीं से पूछा जाता है। जो ये रिकवरी प्रोग्राम है इंडिया का, जो मिनिस्ट्री ऑफ Environment का है, ये इंप्लीमेंट करती है इसको। अब देखते हैं जी Snow leopard के प्रोटेक्शन के लिए क्या क्या किया है। देखो जी आईयूसीएन ने क्या है, इसे वनरेबल कैटेगरी में रखा गया है, मतलब इसकी जो पॉपुलेशन है अभी अच्छी खासी है, काफ़ी पॉपुलेशन है। लेकिन जो इंडिया का एक्ट है, Indian wild life protection act 1972 का, उसके शेड्यूल वन में मतलब हाईएस्ट प्रोटेक्शन दी गई है इसको। और जो साइट्स है और सीएमएस है उसकी अपेंडिक्स वन में, ये साइट्स क्या है, सीएमएस क्या है, आईयूसीएन क्या है, इसके लिए भी स्पेशल लेक्चर लिया गया है, आप देख सकते हो जी प्लेलिस्ट में जाकर, दो से तीन मिनट का लेक्चर है।
आईयूसीएन की फुल फॉर्म होती है International Union for Conservation of Nature. तो ये वर्ल्ड वाइड क्या है, इसको हाईएस्ट प्रोडक्शन दी जाए, कंजर्वेशन स्टेटस को इंक्रीज किया जाए, इसके लिए काम करते हैं। इनको स्टेटस अपेंडिक्स वन में रखा गया है। अपेंडिक्स वन का मतलब है जी इनकी लिस्ट है, लिस्ट वन टू थ्री, ऐसे उनकी लिस्ट वन में रखा गया है अपेंडिक्स वन में। ऐसी आईयूसीएन की कैटेगरी होती है जी। ये सारा डिटेल आप एक लेक्चर में देख सकते हो वो प्ले लिस्ट में जाके। अब इसके कंजर्वेशन एफर्ट के लिए इंडिया ने क्या क्या लॉन्च किया, एक तो ये जी प्रोजेक्ट Snow leopard हमने जो पढ़ा था, ये इसके इंक्लूसिव और पार्टिसिपेटरी अप्रोच अडॉप्ट करने के लिए, कंजर्व करने के लिए लॉन्च किया गया, ताकि लोकल जो कम्युनिटी है उनका इन्वॉल्वमेंट किया जा सके, वो भी साथ दे सकें Snow leopard को बचाने में, कंजर्व करने में। एक जी सिक्योर हिमालयाज, सिक्योर हिमालय नाम का एक प्रोजेक्ट लॉन्च किया। इसको फंड कौन देता है, किसके साथ मिलकर इंडिया ने लॉन्च किया, और इसको फंड कौन करता है, पैसा कौन देता है इसमें, इस प्रोग्राम में सिक्योर हिमालय में, इसमें देता है जी ग्लोबल Environment फैसिलिटी से पैसा आता है और United Nation Development Programme UNDP से पैसा आता है। ये फंड करते हैं इसको ताकि जो हाई एल्टीट्यूड बायोडाइवर्सिटी है, मतलब हाई एल्टीट्यूड का मतलब है ऊंचे, जैसे पहाड़ है जी, हाई एल्टीट्यूड हो गया ना, ये लो एल्टीट्यूड हो गया, मतलब ऊंचा एल्टीट्यूड का मतलब है हाइट। तो हाई एल्टीट्यूड पे जो बायोडाइवर्सिटी होती है, स्पीसीज होते हैं, पॉपुलेशन होती है जी एनिमल्स की या बर्ड्स की, या फिर आपके पेड़ पौधे होते हैं, ट्रीज होते हैं, फॉरेस्ट एरिया, उनको बचाने के लिए फंड करते हैं यूएनडीपी और ग्लोबल Environment फैसिलिटी। तो ये फंड करते हैं सिक्योर हिमालय प्रोजेक्ट को भी। तो ये क्या है, जो लोकल कम्युनिटीज़ की यहाँ नेचुरल इकोसिस्टम पे डिपेंडेंसी है उसको रिड्यूस करना। कैसे, मतलब जो यहाँ पे जंगलों को, फॉरेस्ट को यूज करते हैं ना, उसका प्रोडक्ट, और जंगलों को काटते हैं, पेड़ों को, पेड़ वगैरह को, पेड़ों को काटते हैं, तो ये पेड़ वगैरह ना काटे, फॉरेस्ट ना काटे, तो इसको रिड्यूस करना है इसका काम सिक्योर हिमालय का। तो इस तरह से क्या है, project is now operational in four snow leopard range areas. जो सिक्योर हिमालय है चार एरियाज में इंप्लीमेंट किया जाता है, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और सिक्किम। तो इस लेक्चर में इतना ही था जी Snow leopard के बारे में। अब मिलेंगे किसी और लेक्चर में किसी और टॉपिक के साथ, तब तक के लिए इंतजार।